नमस्कार, Gap Financial Services में आपका फिर से स्वागत है। मैं सीए Rakesh Roshan आपका फिर से स्वागत करता हूं। और आज का जो टॉपिक आपके लिए लेकर आया हूं वो है आपका DIRECT TAX और INDIRECT TAX में क्या अंतर है। ऐसा इसलिए टॉपिक बनाना पड़ा कि बहुत सारे क्वेरी आ रहे थे मेरे पास। आप बेस को समझिए एक बार, तब जाके इस टॉपिक को आगे आपको समझने में और मजा आएगा। सवाल कैसे आ रहे थे? सवाल अपने पास आ रहे थे कि सर मान लेते हैं मैंने जीएसटी का रजिस्ट्रेशन करा लिया। एक बार आप देखेंगे क्या सवाल आ रहा था कि सर मैंने जीएसटी का रजिस्ट्रेशन करा लिया, चलिए वेरी गुड, और मैंने सेल भी कर लिया, मान लेते हैं वन करोड़ का, वन करोड़ का मैंने सेल कर लिया और उसमें मुझे फोर परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो फोर परसेंट का प्रॉफिट कितना हुआ, फोर लैक्स, ठीक है। और मान लेते हैं इस गुड्स पे आपका जीएसटी का रेट है फोर परसेंट, तो आपके पास फोर लाख का टैक्स की लायबिलिटी आई, ठीक है। अब सवाल ये आ रहा था, लोग ये कह रहे थे कि सर इनकम टैक्स में आपका इनकम तो पांच लाख तक अभी माफ कर दिया गया है और मेरा जीएसटी बन रहा है चार लाख, तो मुझे टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा सवाल बहुत भयंकर सवाल है। लोग क्या कर रहे हैं कि इनकम टैक्स और जीएसटी को एक साथ कोलेबरेट कर दे रहे थे, एक साथ मिक्स कर दे रहे हैं, जैसे कि ऐसा क्या हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मुझे ये वीडियो लेके आना पड़ा कि जीएसटी क्या है, इनकम टैक्स क्या है, क्या दोनों को एक साथ कंबाइन करके चला जाएगा। इसके ऊपर आपको एग्जाम्पल के साथ, इसका कॉन्सेप्ट के साथ आपको बताने का कोशिश करेंगे कि जीएसटी और इनकम टैक्स में फॉलोअप कैसे होता है, दोनों के टैक्सेशन को कैसे कैसे आपको ट्रीट करना है, कैसे उसको लेना है, कैसे उसको डिपॉजिट कराना है। तो आइए आज के इस लेक्चर को, आज के इस टॉपिक को, चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अभी तक आपने इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको पास नोटिफिकेशन जल्दी जल्दी मिलता रहे। आइए जीएसटी और इनकम टैक्स को समझने के लिए हम चर्चा करते हैं कि एक DIRECT TAX होता है इंडिया में और एक होता है आपका INDIRECT TAX। हिंदी अगर बात करें हम, डायरेक्ट का हिंदी होगा प्रत्यक्ष कर और इनडायरेक्ट का हिंदी हो गया अप्रत्यक्ष कर। आप देखिए DIRECT TAX में जो फोटो भी लगा हुआ है, ये बर्डन जो है आदमी का कमर तोड़ दिया हुआ है DIRECT TAX में, है ना। और INDIRECT TAX का लोगो देखेंगे आप, ये मैग्नीफायर से ढूंढ रहा है तो भी उसको दिखाई नहीं दे रहा है। आप देखिए, अब DIRECT TAX और INDIRECT TAX को अगर आप समझ लोगे तो जीएसटी और इनकम टैक्स भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। बिल्कुल लिटरल बात हम कर रहे हैं, बहुत हम कंसेप्चुअल बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप टैक्स एक्सपर्ट नहीं हो, आपको उतना समझ में आना चाहिए जितना आपको जरूरत हो। देखिए, अगर टैक्स का इंडिया में बात करें तो दो तरीके का टैक्स है, एक है अपने पास DIRECT TAX, यहीं से आपको सारी बातें क्लियर हो जाएगी, और दूसरा है आपका INDIRECT TAX। अगर आप बात करेंगे, देखेंगे यहाँ पे ध्यान से, DIRECT TAX में इनकम टैक्स को रखा हुआ है और INDIRECT TAX में goods and service tax GST को रखा हुआ है। ऐसा नहीं है इतना ही सारा टैक्स है, और भी हो सकता है, बट आज का अपना फोकस है इनकम टैक्स वर्सेस जीएसटी। ठीक है, अगर आप फोटो देखेंगे, आप देखिए DIRECT TAX में क्या है, ये है टैक्स पेयर। टैक्स पेयर का मतलब होगा टैक्स देने वाला। कौन देगा, किसको देगा? गवर्नमेंट को देगा, डायरेक्टली देगा, बीच में कोई भी मीडिएटर नहीं है। ये इनकम जितना कमाएगा वो अगर लिमिट से ऊपर होगा सरकार को टैक्स देगा। यहाँ पे लिखा भी हुआ है tax collected by government directly from tax payer. सरकार टैक्स पेयर से प्रत्यक्ष रूप से डायरेक्ट रूप पे टैक्स लेती है, जबकि जीएसटी INDIRECT TAX है। नाम ये इनडायरेक्ट, अप्रत्यक्ष, मतलब टैक्स देने वाला आदमी प्रत्यक्ष नहीं होगा, है ना, किसी ना किसी के माध्यम से होगा। आप देखेंगे यहाँ पे है गवर्नमेंट, देख रहे हैं आप, और यहाँ पे है टैक्स पेयर, और बीच में कौन है? बीच में है रिटेलर, मैन्युफैक्चरर, मतलब दुकानदार। यानी कि ये जो टैक्स पेयर है, आप सामान जो अपने दुकानदार से खरीदते हो उस सामान पे जो टैक्स आप पे करते हो, तो पहले रिटेलर दुकानदार आपसे सामान पे टैक्स लेता है और फिर वो क्या करता है, अपने सामान का दाम अपने पास और टैक्स का पैसा किसके पास, गवर्नमेंट के पास भेज देता है। देखिए, government collect tax from manufacturer and retailer, मतलब किससे टैक्स लेगी सरकार, तो सामान बनाता है और सामान जो बेचता है। Manufacturer collect tax from retailer, जो सामान बनाता है वो रिटेलर से टैक्स लेगा, और रिटेलर किससे लेगा, किससे, कंज्यूमर से, ग्राहक से लेगा। तो होप सो, आशा है ये वाला कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। अब इस पे एक टॉपिक और देख लीजिए आप, थोड़ा सा इसका लिटरेचर देखिए। प्रत्यक्ष कर के बारे में लिखा भी हुआ है। ये आयकर सबसे आम और महत्वपूर्ण कर है जिसे हर आय प्राप्त भारतीयों को भुगतान करना होता है। हम ये नहीं कहते हैं कि जितना भी आप कमाओगे सारा भुगतान करना पड़ता है, हर एक साल के लिए अलग-अलग लिमिट भी है। जैसे अभी आपने सुना भी है कि ढाई लाख तक आपका लिमिट माफ है, तो ढाई लाख तक इनकम कमाओगे तो टैक्स नहीं लगेगा, उसके ऊपर कमाओगे तो लगेगा। और ये कह भी रहा है ये सीधे एक व्यक्ति की आय पर कर लगता है, ये ध्यान देने वाला बात है, आय पे। बाकी ये सारा काम आपको लायक डिटेल नहीं है। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लेते हैं आप एक शॉपकीपर हैं, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम बताते हैं आपको कि आपने कैसे टैक्स पे करना है। देखिए मान लेते हैं ये खरीद का बिल है, ये पहले भी मैंने आपको वीडियो दिखाया था, विशेष डिटेल आपको देखना है तो जीएसटी का वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से जाके व्यू कर सकते हैं। देखिए ये कह रहा है, मान लेते हैं आपने, आपका दुकान का नाम है एबीसी ट्रेडर्स, आप हो एबीसी ट्रेडर्स, हम यहाँ पे लिख रहे हैं एबीसी ट्रेडर्स, है ना। आपने सामान खरीदा, देखिए यहाँ पे रानी ब्रांड ऑयल आपने दो लाख का खरीदा है और उस पर जीएसटी का रेट पांच परसेंट है, तो आपने दस हजार का टैक्स आपने पे कर दिया एमएनओ को, है ना। आपने दो लाख दस हजार रुपए का पेमेंट कर दिया। अब ये सामान जो है हंड्रेड टीन आपने सामान खरीदा था और उसको आपने बेचा, किसको बेचा, एक्स वाई जेड को। तो पहले पचास टीन आपने बेच दिया, मान लेते हैं एक लाख दस हजार में, फिर से आपने पचास टीन आपने बेच दिया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पचास टीन और यहाँ पे भी आपका पचास टीन, है ना। और उस सामान का दाम कितने में बेचा आपने, एक लाख दस हजार में और एक लाख दस हजार में, सेम टू सेम। उस पे जो जीएसटी आपने लिया सत्ताईस सौ पचास और सत्ताईस सौ पचास, फिर से सत्ताईस सौ पचास और सत्ताईस सौ पचास। अब आपको जो जीएसटी और इनकम टैक्स जो जमा करना है वो कैसे कैसे करना होगा वो देखिए। अगर हम बात करें, अगर आप एबीसी ट्रेडर्स हो, आपने सामान कितने में खरीदा है, परचेज कितना किया है, परचेज आपने किया है दो लाख का, और उस पर टैक्स आपने अपने सप्लायर को कितना दिया है, जीएसटी टैक्स, इनकम टैक्स की बात नहीं कर रहे हैं, जीएसटी कितना आपने दिया है, दस हजार रुपया। ये आपका खरीद का डिटेल है। आपने सेल कितने में किया है, ध्यान से देखेंगे आप, सेल आपने किया है दो लाख बीस हजार, दो लाख बीस हजार, तो जाहिर सी बात है दो लाख बीस हजार का आपने सत्ताईस सौ पचास, सत्ताईस सौ पचास, ग्यारह हजार आपने जीएसटी भी आपने ग्राहक से लिया होगा जीएसटी। अब देखिए अगर हम बात करें तो आपको जीएसटी कितना जमा कराना है यहाँ पे, ये वन थाउजेंड, वन थाउजेंड आपने जीएसटी जमा कराना है। और आपका इनकम कितना हुआ इस काम पे, इनकम हुआ आपका टेन थाउजेंड, इनकम हो गया आपका दस हजार का। क्लियर। अब ये दस हजार का जो इनकम हुआ, इस इनकम पे आपको इनकम टैक्स भी देना पड़ेगा। अब जाहिर सी बात है ये इनकम आपका ढाई लाख से कम है तो टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन अगर ये जोड़ते जोड़ते आपने ऐसा बहुत सारा काम किया, पूरे साल में आपने करोड़ों का काम कर दिया और ये इनकम मान लेते हैं आपका पांच लाख पहुंच गया।
या छह लाख पहुँच गया तो ढाई लाख माइनस करके जो बैलेंस इनकम होगा उस पे इनकम टैक्स तो आपको देना पड़ेगा और यहाँ पे आपको जीएसटी एक हजार आपको देना पड़ेगा। तो आप ये देखिए कि आपका जीएसटी और इनकम टैक्स क्या दोनों एक ही टैक्स है? नहीं, इनकम टैक्स आपके इनकम पे टैक्स लगता है जो कि आपको देना है, और ये जीएसटी क्या आप अपने पास से दे रहे हो? नहीं, आपने अपने ग्राहक से लेके सरकार को जमा कराया है। तो इसीलिए इसको जीएसटी को हम लोग अप्रत्यक्ष कर या INDIRECT TAX भी बोलते हैं, जबकि इनकम टैक्स को DIRECT TAX भी बोलते हैं। तो आशा है आपको INDIRECT TAX और DIRECT TAX समझ में आ गया होगा और जीएसटी और इनकम टैक्स भी समझ में आ गया होगा। तो आगे से आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि ये वीडियो इसलिए मुझे स्पेशली बनाना पड़ा कि बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन चल रहा था कि सर मैंने एक करोड़ का सेल किया, उस पर पाँच लाख जीएसटी तो भर ही दिया, तो पाँच लाख सरकार ने छूट बना रखा है, तो मुझे इनकम टैक्स देने की जरूरत नहीं है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको मसअप ना करें और अपने टैक्स की लायबिलिटी को सही मायने में पे करें। जो भी आपके कंसल्टेंट हैं, जो भी अकाउंटेंट हैं, जो भी सीए हैं, एडवोकेट हैं, उनसे प्रॉपर या उचित परामर्श लेकर आप आगे अपने रिटर्न्स को प्रोसीड्स करवाएँ और फाइल करवाएँ। चलिए, आशा है आपको आज का भी वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं अगला कोई नया वीडियो लेके आऊं आपको सबसे पहले मिले टैक्सेशन का। चलिए, इसी के साथ आज हम इस वीडियो को एंड करते हैं। फिर एक नए टॉपिक के साथ आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप हमको विदा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।